हेलो एवरीवन, Speed Gyan में आप लोगों का स्वागत है। आज हम Profit and loss का पार्ट नंबर 3 यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। पार्ट 2 जो है वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, तो आज का जो वीडियो है वो पार्ट नंबर 3 है। अगर पिछली दो वीडियो आपने नहीं देखी है Profit and loss की तो वो वीडियो जरूर देख लें, ठीक है। आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, देखो पहला क्वेश्चन है, एक बेईमान दुकानदार ने 1 किलोग्राम की जगह पर 900 ग्राम दिए, लेकिन उन्होंने कहा कि उन्होंने इसे लागत मूल्य पर बेचा है, ठीक है। तो वास्तविक लाभ उसको कितना हुआ है ये यहाँ पर हमें उसको बताना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, 1 किलोग्राम, अब 1 किलोग्राम को हम ग्राम में कन्वर्ट कर लेते हैं। हम क्या मान लेते हैं, जो 1000 ग्राम है, ठीक है, उसकी जो कॉस्ट है वो कितनी है, 1000 रुपये, यानी कि 1 ग्राम की वैल्यू कितनी है, 1 रुपये है, मान लिया। एक्चुअल में वो क्या बोलता है कि जितने में मैंने चीज़ को खरीदा था उतने में ही मैं उस चीज़ को बेच रहा हूँ, यानी कि मैं कोई भी प्रॉफिट गेन नहीं कर रहा हूँ। लेकिन वो क्या करता है कि जो वेट था उसमें कमी कर देता है, तब उसको कुछ प्रॉफिट होता है, वही हमें निकालना है। अब वो करता क्या है, 1000 ग्राम की बजाय वो कितना देता है उसको, 900 ग्राम देता है, लेकिन रुपए कितने का लेता है, रुपए लेता है वो 1000 ग्राम के, ठीक है। यानी कि 900 ग्राम उसने दिए तो एक्चुअल में वो चीज़ कितने की दे रहा है, 900 रुपये की, लेकिन ले कितना रहा है, 1000 रुपये। तो उसको प्रॉफिट कितना हुआ है, प्रॉफिट हुआ है उसको 100 रुपये का, ठीक है। प्रॉफिट कितने का हुआ है, 100 रुपये का, और किसके ऊपर हुआ है, 900 के ऊपर, तो डिवाइड कर देंगे 900, और परसेंटेज निकालना है तो मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, 2 0 से 2 0 कैंसिल, तो हम क्या बोलेंगे, 100/9% उसको क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है, 100/9, और 100/9 को हम क्या लिख सकते हैं, 11 कंप्लीट 1/9%, ठीक है। आंसर कौन सा होगा, आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, ये वाला, ये हमारा क्या है, राइट आंसर है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, एक बेईमान विक्रेता ने सीपी पर अपनी वस्तु बेची, लेकिन वजन में खरीदने के साथ साथ बेचते समय वह 10% धोखा देता है, उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत क्या होगा। ठीक है, फिर से बिल्कुल सेम चीज है। वो क्या कहता है, जो बेईमान विक्रेता है वो क्या करता है, वो कहता है कि जितने में मैंने वस्तु को खरीदा था उतने में ही उस वस्तु को मैं बेच रहा हूँ, ठीक है। लेकिन वो करता क्या है, जब वो खरीदता है तब भी 10% का धोखा करता है और बेचता है तब भी 10% का धोखा करता है, ठीक है, वेट में। ओके, इसको हम कैसे करेंगे, इसको हम दो तरीके से समझेंगे, ठीक है। पहला क्या है, बाइंग, जब वो वस्तु को खरीदता है तो किस तरीके से धोखा करता है, ठीक है। तो पहला क्या है, बाइंग। अब वो कितना धोखा करता है, 10% का धोखा करता है खरीदते समय, अब 10% का मतलब क्या हुआ, 1/10, ठीक है। यानी कि अगर उसको 10 चीजें लेनी थी तो वो एक्चुअल में ले कितना रहा है, 11 वस्तुएं ले रहा है, ठीक है। ये हम सीपी लिख लेते हैं, ये हम एसपी लिख लेते हैं, ठीक है। कहने का मतलब है वो जब 10 चीजें खरीदता है तो एक्चुअल में ले लेता है कितनी, 11, यानी कि 10 चीजों का तो वो रुपए देता है और 11 वस्तुएं वो लेता है। लेकिन जब वो उस चीज को सेल करता है, बेचता है, जब उस चीज को वो बेचता है तब भी उसके पास कितना प्रॉफिट होता है, 10% का प्रॉफिट होता है, यानी कि 10% का मतलब 1/10, ठीक है। यानी कि वो क्या करेगा, अब 9 चीजें देगा लेकिन रुपए कितने का लेगा, 10 की, ठीक है। यानी कि 9 चीजें उसने बेची लेकिन रुपए कितने लिए, 10 के, ओके, ठीक है। अब ये सीपी और एसपी हमारे पास अलग अलग हो गए हैं, ठीक है। अब 10 से 10 यहाँ पर कैंसिल हमने कर दिया, यहाँ पर क्या बना, 9:11 बन गया, यानी कि सीपी अगर 9 रुपए है तो एसपी कितना है, 11 रुपए। तो उसको प्रॉफिट कितने का हुआ है, प्रॉफिट उसको हुआ है 2 रुपए का यहाँ पर, ठीक है। 2 का प्रॉफिट हुआ है किसके ऊपर, जो यहाँ पर सीपी है, सीपी कितना है, 9 है, और मल्टीप्लाई कर देंगे 100, 100 से क्यों, क्योंकि हमें परसेंटेज निकालना है। अब 1/9 का मतलब क्या हुआ, 1/9 का मतलब हुआ 11.11, तो 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर कितना होगा, 22.22%। ये उसका क्या हुआ है, प्रॉफिट, यानी कि ऑप्शन डी इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा, ठीक है, option D right answer. Okay, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 में क्या बोला गया है, एक बेईमान विक्रेता ने लागत मूल्य से 20% ऊपर अपनी वस्तु को चिन्हित किया और उस पर 10% की छूट दी, लेकिन बेचने के समय उन्होंने 100 ग्राम कम वजन यूज किया, उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत क्या होगा। ठीक है, चलिए इसको कैसे करेंगे, हम जो स्टेप्स हैं उनको एक एक करके यहाँ पर रखते जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले उसने क्या किया है, 20% प्राइस को अप किया है, यानी कि हाई किया है, ओके। तो पहला हमने यहाँ पर लिखा 20% उसने क्या किया है, हाई किया है, ठीक है। 20% का मतलब क्या हुआ, 1/5 हुआ। तो प्लस के लिए हम क्या कर देते हैं, प्लस किसको इंडिकेट कर रहा है, बढ़ने को, यानी कि बढ़ोतरी को। दूसरा स्टेप उसने क्या किया है, अब उसने 10% की छूट भी वहां पर दी है, 10% की क्या की है, छूट दी है। 10% यानी कि डाउन उसने किया है। 10% का मतलब कितना, 1/10, तो इसको जब डाउन है तो इसको माइनस से इंडिकेट कर देते हैं। तीसरी चीज उसने क्या किया है, लेकिन बेचते समय उसने 100 ग्राम कम वजन यूज किया है, ठीक है। यहाँ पर एक्चुअल में वेट नहीं दे रखा है तो हम क्या मानेंगे, 1 किलोग्राम में उसने 100 ग्राम कम वजन यूज किया है, ठीक है। तो जब सेल करेगा चीज को तो सेलिंग में वो किस तरीके से प्रॉफिट गेन करेगा? देखो अब कितना था टोटल, 1000 ग्राम, और उसमें से उसने कम वजन यूज किया कितना, 100 ग्राम, ठीक है, लेकिन उसने बेचा कितना होगा, 900। 1000 के बजाय उसने कितने ग्राम दिया होगा चीज को, 900 ग्राम दिया होगा, तभी तो उसको 100 का ग्राम का प्रॉफिट हुआ है। तो 100 ग्राम का प्रॉफिट हुआ है कितने के ऊपर, 900 के ऊपर, और मल्टीप्लाई 100, यानी कि क्या क्या कर सकते हैं इसको, 1/9 हम लिख सकते हैं, ठीक है। 1/9 क्या लिख सकते हैं, यानी कि पहले अगर 9 चीजें उसने खरीदी थी तो उसने 9 चीजों को कितने रुपए में बेचा है, 10 में। 9 रुपए की चीज को कितने में बेचा है, 10 में, ठीक है। इस चीज को समझना है बस। अगर ये चीज समझ में आ गई तो हम आसानी से इसको कर पाएंगे। अब हम लिख लेते हैं सीपी और एसपी साइड में। पहली बार यहाँ पर पहले वाले में देखेंगे तो 5 थी पहले सीपी, तो उसमें गेन किया है +1, तो यहाँ पर एसपी कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। दूसरे वाले में क्या हुआ है, माइनस हुआ है, यानी कि अगर पहले 10 था सीपी तो माइनस होके एसपी कितना हो गया, 9 हो गया। और यहाँ पर कितना है, 9 रुपए की चीज को 10 रुपए में उसने बेचा है, तो यहाँ पर भी उसने क्या किया है, फायदा किया है। बस अब इनको क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे। जो कटता है उसको काट दो, 10 से 10 कैंसिल, 9 से 9 कैंसिल। यहाँ पर कितना बना, 5:6। रेशियो में चल रहा है तो हम आपस में काट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सीपी यहाँ पर कितना आया 5 और एसपी कितना आया 6। तो यहाँ पर उसको प्रॉफिट हुआ है कितने का, 1 का। और प्रॉफिट किसके ऊपर होता है, सीपी के ऊपर। सीपी कितना है 5, मल्टीप्लाई 100। तो यहां से इसको काटेंगे तो कितने पे जाएगा, 20 पे। यानी कि उसको जो टोटल प्रॉफिट हुआ है उसमें पूरे में वो कितना हुआ है, 20% का। तो ऑप्शन ए इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन ए क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 में क्या बोला गया है, एक बेईमान विक्रेता ने लागत मूल्य से 25% ऊपर अपनी वस्तु को चिन्हित किया और उस पर 10% की छूट दी, लेकिन बेचने के साथ साथ खरीदते समय भी उसने 10% की ठगी की है। उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत क्या है? तो हम फिर से क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इस चीजों को चलेंगे। पहला स्टेप क्या है, सबसे पहले उसने क्या किया, 25% ऊपर वस्तु को क्या किया है, प्राइस उसका मार्क किया है। तो 25% का मतलब क्या हुआ, अब उसने बढ़ाया है तो 25% का मतलब है 1/4, तो हम इसको प्लस से इंडिकेट कर देंगे। दूसरा स्टेप हमारे पास क्या है, 10% की उसने क्या की है, छूट दी है। तो 10% की छूट दी है यानी कि डाउन किया है प्राइस को, तो इसका हम मतलब क्या कर लेते हैं, माइनस का 1/10 कर लेते हैं। तीसरी चीज उसने क्या की है, जब वो खरीदता है तब भी क्या करता है, ठगी करता है, और बेचता है तब भी क्या करता है, ठगी करता है। तो सबसे पहले जब वो बाय करेगा चीज को तब क्या करेगा, ठगी करेगा। ठीक है, ठगी करेगा मतलब कितना करेगा, 10%। अब 10% कैसे ठगी करेगा, यानी कि कोई 10 चीजें होंगी लेकिन लेगा कितनी वो 11। 10 की बजाय वो क्या करेगा, 11 चीजें खरीदते समय लेगा। और चौथा क्या है, जब वो उस चीज को सेल करेगा तब क्या करेगा, 10 चीज 9 रुपए की चीज को वो क्या करेगा, 10 रुपए में बेचेगा। इस तरीके से वो दोनों जगह क्या करेगा, अपना प्रॉफिट गेन करेगा। तो यहां पर फिर से वही स्टेप हम बनाते हैं सीपी और एसपी वाला। पहले में क्या हुआ है, पहले अगर सीपी 4 था तो उसमें बढ़ोतरी की गई 1 की, तो एसपी कितना हुआ, 5 हुआ। लेकिन अगली बार उसने क्या किया, 10% की उसके ऊपर छूट दी है। तो अगर हमारे पास सीपी 10 था तो एसपी कितना बनेगा, 9 बनेगा, क्योंकि यहाँ पर माइनस हुआ है। यहाँ पर सीपी कितना था 10 और यहाँ पर कितना बना 11, यहाँ पर कितना था 9 और यहाँ पर कितना बना 10। ठीक है, तो फिर से वही स्टेप, ये सारे मल्टीप्लाई में है और ये आपस में वैसे रेशियो में है, तो जो कटता है उसको काट दो। 10 से कट गया 10, 9 से 9 कैंसिल। ठीक है, इसके अलावा और कौन सा कटेगा, 5 से काट दो, 5 दूनी 10, तो यहां पर बनेगा 8:11। ठीक है, सीपी अगर 8 है तो एसपी कितना है, 11 है। तो अब उसको प्रॉफिट कितने का हुआ है, 3 का। प्रॉफिट कितने का हुआ है, 3 का, और कितने पे, 8 पे। 3/8 मल्टीप्लाई बाई 100। और 3/8 का आप लोगों को पता है कितना होता है, 3/8 का हम डायरेक्ट बोल सकते हैं 37.5% इसका क्या होगा, आंसर होगा। ठीक है, तो उसने कितना प्रॉफिट गेन किया, 37.5% यहाँ पर उसने प्रॉफिट को गेन किया है, यानी कि ऑप्शन बी क्या रहेगा, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। एक बेईमान दुकानदार ने लागत मूल्य से 80% ऊपर अपनी वस्तु को चिन्हित किया और उस पर 25% की छूट दी। उसने खरीदने के समय 20% और बेचने के समय 10% धोखा दिया है। उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत ज्ञात करो। ठीक है, पहला स्टेप क्या है, उसने 80% क्या किया है, मार्क प्राइस अप किया है। ठीक है, तो प्लस हम क्या लिख सकते हैं, 4/5, क्योंकि इसको अगर 80/100 करेंगे 4/5 बनेगा। दूसरा स्टेप उसने क्या किया है, 25% की छूट दी है। 25% की छूट का मतलब उसने यहां पर तो बढ़ोतरी की थी, यहां पर डाउन किया होगा, तो 25% का मतलब है 1/4, तो यहां पर माइनस कर देते हैं। तीसरा स्टेप क्या है, उसने चीज को खरीदा होगा। बाय जब उसने किया था, खरीदते समय उसने कितने की वो किया है ठगी, 20% की। ठीक है, 20% का मतलब क्या हुआ, 1/5। ठीक है, यानी कि 5 जब उसको वस्तुएं खरीदनी थी तो उसने क्या किया है, ठगी से 6 वस्तुएं वहां पर ले ली है। 5 वस्तुओं के बजाय उसने कितनी ले ली है, 6 वस्तुएं वहां पर ले ली है। ठीक है, इस तरीके से उसने 20% का क्या किया है, वहां पर ठगी की है।
अगला स्टेप क्या होगा, जब वो उस चीज को सेल करेगा, बेचेगा, तब उसने कितने का धोखा दिया, 10% का। तब उसने 10% का धोखा दिया, और 10% का मतलब 1/10, ठीक है, यानी कि 9 रुपए की जो चीज होगी उसको वो कितने में बेचेगा, 10 में बेचेगा। इस तरीके से उसने क्या किया, 10% का धोखा वहां पर दिया। अब फिर से वही स्टेप बना लेंगे, सीपी वाला और एसपी वाला बना लिया। पहली बार क्या हुआ, अगर सीपी 4 था तो एसपी कितना बनेगा, देखो सॉरी, पहले अगर 5 था सीपी तो एसपी कितना बनेगा, 9, 5 और 4 9। अगली बार अगर सीपी 4 था तो एसपी कितना बनेगा, 3 बनेगा। उसके बाद सीपी कितना है 5, एसपी है 6, यहां पर है 9 और यहां पर है 10, ठीक है। फिर से वही जो कटता है उसको काट दो, 5 से 2 पे चला गया, 9 से 9 कैंसिल हो गया, 2 से ये 2 पे चला गया और 2 से ये 3 पे चला गया। तो यहाँ पर कितना बनेगा, 5:9, ठीक है, 5:9 यहाँ पर बना है। अगर 5 सीपी है तो एसपी कितना है, 9 है। तो यहाँ पर उसको प्रॉफिट कितने का हुआ है, 4 का प्रॉफिट हुआ है। कितने के ऊपर, सीपी के ऊपर। सीपी कितना है 5 और मल्टीप्लाई बाई 100, 5 से काट दो, 20 पे चला गया, 20 चौक 80, 80% उसको क्या हुआ है, लाभ हुआ है। ऑप्शन सी इसका क्या रहेगा, राइट आंसर। ऑप्शन सी क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 6। एक व्यापारी 20 किलोग्राम चीनी को 4000 रुपए में बेचता है। एक ग्राहक 20% छूट पूछता है और वह इसके लिए सहमत है, लेकिन 1 किलोग्राम के बजाय वह 4% कम चीनी देता है। ग्राहक को मिलने वाली सटीक छूट प्रतिशत का पता लगाए। ठीक है, इसमें जो ये दे रखा है ना 20 किलोग्राम चीनी को 4000 रुपए में बेचता है, इसका यहाँ पर कोई भी यूज नहीं है, क्योंकि हमसे जो आंसर पूछा है वो परसेंटेज में ही पूछा है, तो इसका हमें कोई भी यूज नहीं करना है। हम आगे चलते हैं डायरेक्ट। एक ग्राहक 20% छूट पूछता है, ठीक है, पहला स्टेप क्या है, उसने छूट दी है, कितने की, 20% की, यानी कि डाउन किया है अपना पेमेंट। अब 20% का मतलब क्या है, 1/5, तो इसको माइनस से कन्वर्ट डिनोट कर लेते हैं। दूसरा स्टेप क्या है, 1 किलोग्राम के बजाय वो 4% कम चीनी यूज करता है, ठीक है, 4% चीनी कम यूज करता है, ठीक है। तो 4% का मतलब कितना हुआ, 4/100 यानी कि 1/25 हुआ। अब वो क्या करता है, 25 अगर जो वस्तुएं थी तो बेचेगा कितनी, 24, तभी तो वो 4% का वहां पर क्या करेगा, प्रॉफिट करेगा। 25 वस्तुएं के बजाय उसने कितनी दी, 24 वस्तुएं वहां पर दी, ऐसे आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो उसने 4% का वहां पर क्या किया, प्रॉफिट गेन किया। ओके, हो गया, ठीक है। अब देखो फिर से हम वही लिख देते हैं, सीपी और एसपी। पहले कितना है, अगर सीपी 5 है तो एसपी अब कितना होगा, क्योंकि 20% की छूट दी गई है तो एसपी हो गया है 4। लेकिन यहां पर क्या हुआ है, अगर 24 हमारे पास सीपी है तो 24 वस्तुओं की बजाय वो रुपए कितने के लेगा, 25 का, तो यहाँ पर आ गया 25। ठीक है, जो कटता है उसको काट दो, 5 से चला गया 5 पे और ये 4 से गया 6 पे, तो 6:5 आ गया है। अगर सीपी 6 है तो एसपी कितना है, 5। ठीक है, सीपी अगर 6 है तो एसपी कितना है, 5। तो यहाँ पर कितने की छूट दी गई है, एक की यहाँ पर छूट दी गई है, 1 रुपए की, 1 रुपए मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं। एक की छूट दी गई है और छूट किसके ऊपर दी गई है, सीपी के ऊपर। सीपी कितना है, 6, मल्टीप्लाई बाई 100, तो हम बोलेंगे 16 सही 2/3% की छूट उसने दी है। स्टिक छूट कितनी है, 16 सही 2/3% की। ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन है हमारा बी वाला, 16 सही 2/3% इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7। इसमें बोला गया है एक बेईमान विक्रेता ने अपना लेख 6 सही 1/4% हानि पर बेचा, लेकिन 16 ग्राम के बजाय 14 ग्राम का उपयोग किया, उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत ज्ञात करो। ओके, इसको कैसे करेंगे, देखो 6 सही 1/4%, इसका मतलब क्या है, 6 चौका 24 और 1 25, 25/4%। ठीक है, और 25/4% का मतलब कितना हुआ, परसेंटेज जब हम हटाएंगे तो क्या करेंगे, 1/100, 25 से काट दो 4 पे, कितना बना, 1/16, 1/16। लेकिन हानि पर बेचा है तो इसको हम क्या कर सकते हैं, माइनस से डिनोट कर सकते हैं। 6 सही 1/4% का जो फ्रैक्शन आया कितना आया, 1/16 आया। अब उसने क्या किया, जब वो बेचता है तो 16 ग्राम की बजाय 14 ग्राम वहां पर यूज करता है। 16 ग्राम की बजाय क्या करता है, 14 ग्राम देता है, तो उसको यहाँ पर प्रॉफिट कितना होगा, 2 ग्राम का। ठीक है, फिर से हम वही स्टेप बनाते हैं, सीपी और एक साइड एसपी। यहाँ पर अगर 16 सीपी था तो एसपी कितना हुआ, 15 हुआ। ठीक है, और यहाँ पर हम निकाल सकते हैं, तो सीपी यहाँ पर कौन सा होगा, सीपी हमारा होगा 14 ग्राम और एसपी होगा 16। इसको ये रेशियो में है तो इसको काट सकते हैं, ये चला गया 7 पे, ये चला गया 8 पे, तो हम इसको यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, 7 और 8। ठीक है, 8 से काट दो, 8 दूनी 16, तो यहाँ पर कितना बनेगा, 14:15। अगर सीपी 14 है तो एसपी कितना है, 15 है। तो यहाँ पर जो है हमारे पास प्रॉफिट कितने का हुआ है, 1 का। प्रॉफिट कितने का हुआ है, 1 का। और प्रॉफिट किसके ऊपर होगा, सीपी के ऊपर, बटे 14 मल्टीप्लाई बाई 100। ठीक है, 2 से काट दो, ये चला गया 7 पे, ये आ गया 50 पे, 50/7% उसको क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है। तो कौन सा है, ऑप्शन सी, 50/7, ऑप्शन सी ये वाला। ठीक है, ये इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपको I hope समझ में आए होंगे कि कैसे इनको करना है। ठीक है, एक क्वेश्चन मैं होमवर्क के लिए दे रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 8, अच्छा क्वेश्चन है काफ़ी, इसको आप लोगों को खुद से ट्राई करना है, इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को करना है। ठीक है, और जो इसका आंसर होगा वो आपको कमेंट करके बताना है। ठीक है, तो आज के लिए सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.